दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि इस तरीके की अल्ट्रा एचडी वाली effect को कैसे अप्लाई किया जाता है। दोस्तों, इस तरीके की अल्ट्रा effect को Alight Motion ऐप से एकदम इजी तरीके से अप्लाई किया जाता है, जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक कर देना ताकि मुझे भी वीडियो अपलोड करने में मजा आए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने फोन में इस Alight Motion ऐप को ओपन कर लेना है और जैसे ही Alight Motion ऐप ओपन हो जाएगा तो आपको नीचे ग्रीन कलर का प्लस का आइकॉन दिख रहा होगा, तो इस ग्रीन कलर के प्लस के आइकॉन पर क्लिक कर देना है और ऊपर में आपको अपने वीडियो के हिसाब से किसी भी साइज को सेलेक्ट कर लेनी है। साइज को सेलेक्ट कर लेने के बाद नीचे एक क्रिएट प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, मैं यहाँ पर मार्क कर दूंगा। और दोस्तों, इस क्रिएट प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और आप जैसे ही इतना पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो जस्ट अभी आपको यहाँ पर से अपनी वीडियो को ऐड करनी है। तो वीडियो को ऐड करने के लिए सबसे पहले तो इस प्लस के आइकॉन पर एक बार क्लिक कर देना होगा और उसके बाद ऊपर में जो मीडिया वाला ऑप्शन है तो इस पर भी आपको एक बार क्लिक कर देना होगा। तो उसके बाद आपकी एल्बम की जितने भी वीडियोस है वो सारी खुल के चली आएगी। तो अभी आपको किसी भी एक वीडियो को सेलेक्ट कर लेनी है जिस पर आप इस तरीके का effect अप्लाई करना चाहते हो। तो गाइस, हमने इस वाले वीडियो को ऐड कर ली है। अभी ये वीडियो एकदम नॉर्मल है, इसी पर हम लोग वो अल्ट्रा एचडी वाला effect अप्लाई करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर से इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखनी है। तो अभी आपको सबसे पहले तो वीडियो को एकदम शुरुआत में चले आना है और यहाँ से आपको एक बार वीडियो लेयर पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों, जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको ऐसा कुछ ऑप्शन खुल के चला आएगा। तो यहाँ पर से आपको इस effect वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद इस ऐड effect वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और अभी आपको सबसे नीचे कर देना है। तो सबसे लास्ट में आपको एक अदर वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इस अदर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से फर्स्ट वाले effect को सेलेक्ट कर लेना है जिसका नाम है चैनल रैम्प। और दोस्तों, इसको सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ से इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर एक बार क्लिक कर देना है और उसके बाद दोस्तों अभी आपको इसको ध्यान से देखना है और यहाँ से दोस्तों आपको ऊपर वाली लाइन से थोड़ा सा आगे आना है और फर्स्ट वाले लाइन में से आपको ए को सेलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों इतना ही सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ से एक बार बैक चले जाना है। बैक कर देने के बाद अभी आपको यहाँ से इस ऐड effect वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और ऐड effect पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पर से इस कलर एंड लाइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों अभी आपको यहाँ से बीच वाले लाइन में से अभी आपको थोड़ा सा नीचे कर देना है। तो यहाँ पर आपको एक effect देखने को मिलेगा जिसका नाम है सेचुरेशन वाइब्रेंस। तो दोस्तों इसको आपको यहाँ पर से क्लिक कर देना है और इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर भी आपको क्लिक कर देना है और इतना करते ही आपको इस सेचुरेशन पर क्लिक कर देना है और सेचुरेशन को आपको कम कर देना है। तो दोस्तों इसको माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट के अराउंड रखेंगे। तो दोस्तों आप भी इतना रख लेना, अपने वीडियो के हिसाब से भी आप चाहो तो रख सकते हो। और उसके बाद अभी आपको यहाँ से बैक चले जाना है और इस प्लस के आइकॉन पर एक बार क्लिक कर देना है और उसके बाद इस शेप को आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और शेप जैसे सेलेक्ट होगा उसके बाद यहाँ से इस कलर एंड फिल पर क्लिक कर देंगे और कलर एंड फिल पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ से ग्रीन कलर को सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों और ग्रीन कलर सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अभी आपको यहाँ से एक बार बैक चले जाना है और अभी इस शेप को जूम करके आपको अपने फुल स्क्रीन में अप्लाई कर लेना है जिस तरीके से मैंने किया है। और उसके बाद अभी आपको इस ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद अभी आपको थोड़ा सा नीचे कर देना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है डिफरेंस। तो दोस्तों इस डिफरेंस के ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ से तीसरे नंबर पर मिलेगा आपको सब्सक्राइब वाला ऑप्शन, तो इस पर भी आपको एक बार क्लिक कर देना है। और इतना करते ही आपकी वीडियो जो है पिंक पिंक हो जाएगी। तो अभी आपको यहाँ से एक बार बैक चले जाना है और बैक जाने के बाद इस effect वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और उसके बाद इस एड effect वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों अभी आपको ऊपर से सर्च बार में चले जाना है। सर्च बार में जाने के बाद अभी आपको कॉपी सर्च करना है। दोस्तों जैसे आप C O P Y search करोगे तो आपको फर्स्ट में ही देखने को मिलेगा कॉपी बैकग्राउंड, तो यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट कर लेने के बाद नीचे एक स्टैंडर्ड सेटिंग वाला बटन दिखेगा, तो इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। और इतना करते ही आपको यहाँ से एक बार बैक चले जाना है और फिर से इस एड effect वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद फिर से आपको सर्च बार में चले जाना है और इस वक्त आपको ई एक्स सर्च करना है। दोस्तों जैसे आप इतना सर्च करोगे तो आपको फर्स्ट में ही देखने को मिलेगा एक्सपोजर गामा, तो इसको भी यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देंगे। और अभी दोस्तों आपको इस एक्सपोजर गामा पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर से इसको कुछ एडजस्ट करना है। तो मैं बता देता हूँ कि आपको ऊपर में जो एक्सपोजर है इसको आपको माइनस फोर्टी परसेंट के आसपास रख लेना है और उसके बाद नीचे चलते हैं गामा वाले ऑप्शन पर। तो दोस्तों इस गामा को भी आपको कम करना है, तो इसको अच्छे तरीके से आप, आप चाहो तो अपनी वीडियो के हिसाब से भी रख सकते हो, वरना आपको इसको जीरो पॉइंट सिक्स हंड्रेड या जीरो पॉइंट सिक्स हंड्रेड फिफ्टी के आसपास रखना है। और दोस्तों इतना रख लेने के बाद आपको नीचे चले आना है ऑफसेट वाले ऑप्शन पर। तो आपको इसको ज़्यादा कम नहीं करना है, बस तीन या चार माइनस में रखना है, बस इतना रख के आपको बैक कर देना है। और उसके बाद फिर से आपको यहाँ से इस effect वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से इस ऐड effect वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऊपर सर्च बार में चले जाना है। और सर्च बार में जाने के बाद आपको जी सर्च करना है। दोस्तों जैसे आप इतना सर्च करोगे तो आपको फर्स्ट में ही देखने को मिलेगा गॉसियन ब्लर, तो इसको सेलेक्ट करके इसको भी स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख लेंगे। तो अब इस गॉसियन ब्लर पर क्लिक कर देंगे और इसकी स्ट्रेंथ को आपको बढ़ा लेनी है। तो दोस्तों इसको आपको 0.400 के आसपास रख लेना है। आप चाहो तो इसको भी अपनी वीडियो के हिसाब से भी रख सकते हो। तो मैं तो इसे 0.450 के आसपास रखने वाला हूँ, आप भी इतना रख, चाहो तो रख सकते हो। और दोस्तों इतना रख लेने के बाद अभी आपको यहाँ से एक बार बैक चले जाना है। और बैक जाने के बाद दोस्तों हमारी वीडियो में जो है effect अप्लाई हो चुकी है, लेकिन अभी थोड़ा सा लाइट कम है। तो इसमें थोड़ी सी लाइट बढ़ाने के लिए अभी आपको यहाँ से इस प्लस के आइकॉन पर एक बार क्लिक कर देना होगा और यहाँ से इस वाले शेप को सेलेक्ट कर लेना होगा। और दोस्तों इस शेप को सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ से इस कलर एंड फिल पर क्लिक कर देना है और यहाँ से इसको व्हाइट कलर सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों व्हाइट कलर जैसे सेलेक्ट होगा उसके बाद इस शेप को अच्छे तरीके से जूम कर लेंगे और जूम कर लेने के बाद यहाँ से इस ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद अभी आपको थोड़ा सा नीचे कर देना है और यहाँ से इस कॉन्ट्रैक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको फर्स्ट में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ओवरले। तो दोस्तों इस पर क्लिक करते ही आपकी वीडियो में ब्राइटनेस थोड़ी सी बढ़ जाएगी और इसको आप यहाँ से एडजस्ट भी कर सकते हो। और दोस्तों इतना कर लेने के बाद आपकी वीडियो में पूरी तरीके से effect अप्लाई हो चुकी है। तो आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया effect HDR में एकदम अप्लाई हो चुका है। तो अब इस effect को पूरी वीडियो में अप्लाई करना है। तो पूरी वीडियो में अप्लाई करने के लिए यहाँ से आपको दोनों लेयर को मार्क कर लेना है और उसके बाद आपको वीडियो के एकदम लास्ट में चले जाना है। वीडियो के एकदम लास्ट में जाने के बाद इस वाले निशान पर क्लिक कर देना है, इससे आपकी effect पूरी वीडियो में अप्लाई होगी। और उसके बाद बात कर लेते हैं कि इस वीडियो को सेव कैसे करना है। तो सेव करने से पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। और दोस्तों सेव करने के लिए ऊपर में आप ये जो निशान देख रहे हो इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको नीचे में एक एक्सपोर्ट वाला बटन दिखेगा। तो दोस्तों इस एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक करते ही आपकी वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। और दोस्तों ये वीडियो एक्सपोर्ट हो जाती है तो आप वीडियो का रिजल्ट देख कर ही जाना। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।